नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। भारत केवल समृद्ध इतिहास और विविध संस्कृति की भूमि ही नहीं है, बल्कि यहाँ पर दुनिया के कुछ सबसे अद्भुत प्राकृतिक आश्चर्य भी मौजूद हैं। चाहे वो विशाल पर्वत हों, शांत झीलें, हरे भरे जंगल या रहस्यमयी गुफाएँ, आज हम आपको ले चलेंगे भारत के उन नेचुरल वंडर्स की सैर पर जो इस देश को वाकई अद्वितीय बनाते हैं। तो तैयार हो जाइए प्रकृति के इन नायाब नज़ारों को देखने के लिए। चेम्बरा लेक, Kerala. Kerala के पश्चिमी घाटों में है एक ऐसी झील जो दिल के आकार में है, एक विशाल पर्वत की ढलानों पर शांति से बैठी है। इसे कहते हैं चेम्बरा लेक। यह रास्ता जैव विविधता से भरा हुआ है। आपको यहाँ कई प्रकार के पौधे मिलेंगे, जिनमें से कुछ पश्चिमी घाटों के लिए विशेष हैं। और अगर आप भाग्यशाली हैं तो आपको शायद दुर्लभ नीलगिरी तहर भी दिखाई दे सकता है, जो ढलानों पर चढ़ते हैं। और फिर रोमांचक ट्रेक के बाद वह झील आपके सामने होती है, दिल के आकार की एक झील जो पहाड़ की गोद में पूरी तरह से बसी हुई है। Magnetic hill, Ladakh. लद्दाख की बर्फ से ढकी चोटियां और शांत वातावरण के बीच एक ऐसी जगह छिपी है जो फिजिक्स के नियमों को चुनौती देती है। यह है Magnetic Hill. इस सड़क पर जब आप अपनी गाड़ी न्यूट्रल गियर में खड़ी करते हैं तो बिना किसी इंजन की मदद के गाड़ी अपने आप पहाड़ी की ओर ऊपर चढ़ने लगती है। हाँ, आपने सही सुना, ऊपर की ओर। क्या यह कोई जादू है या फिर किसी अलौकिक शक्ति का खेल? कुछ इसे पहाड़ों के चुंबकीय क्षेत्र का प्रभाव मानते हैं, जबकि वैज्ञानिक इसे एक दृष्टि भ्रम बताते हैं, जहां रास्ते का ढलान इस तरह का है कि हमें गाड़ी ऊपर जाती हुई दिखती है, जबकि असल में वह नीचे की ओर जा रही होती है। कृष्णा बटरबॉल, तमिलनाडु। तमिलनाडु के महाबलीपुरम में स्थित एक विशाल पत्थर जो एक छोटे से ढलान पर मानो ग्रेविटी के नियमों को चुनौती देते हुए टिका हुआ है। इसे कहते हैं कृष्णा का बटरबॉल। यह एक विशाल गोलाकार पत्थर है जो करीब 1200 सालों से यहाँ टिका हुआ है। यह पत्थर लगभग 20 फीट ऊंचा और 5 मीटर चौड़ा है और इसका वजन लगभग 250 टन है। कहा जाता है कि भगवान कृष्ण बचपन में मक्खन चुराने के लिए मशहूर थे और यह पत्थर उसी मक्खन का प्रतीक है। इसी कारण इसे कृष्णा का बटरबॉल कहा जाता है। कुछ वैज्ञानिक इसे फ्रिक्शन और सेंटर ऑफ ग्रेविटी के कारण टिका हुआ बताते हैं। नोहकालिकाई फॉल्स, मेघालय। उत्तर पूर्वी भारत की धरती, जहां प्रकृति ने अपनी पूरी सुंदरता बिखेर दी है, वहीं मेघालय की पहाड़ियों के बीच छुपा है एक रहस्यमयी वाटरफॉल, नोहकालिकाई फॉल्स। यह भारत का सबसे ऊंचा वाटरफॉल है, जहां से पानी 1115 फीट की ऊंचाई से गिरता है।
Barren island, Andaman island. यह है भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी, बैरन आइलैंड। यह द्वीप पूरी तरह से बंजर है, जहां न कोई पेड़, न कोई पौधा। चारों ओर फैली काली चट्टानें और राख से ढकी जमीन, यही है बैरन आइलैंड की पहचान। शायद इसलिए इसे बैरन यानी बंजर कहा जाता है। बैरन आइलैंड का ज्वालामुखी केवल इस द्वीप को ही नहीं, बल्कि समुद्र के नीचे की दुनिया को भी प्रभावित करता है। यहाँ के पानी में ज्वालामुखी से निकलने वाले खनिज तत्वों के कारण एक अद्भुत समुद्री जीवन पनपता है, जिसे देखने के लिए दुनिया भर से गोताखोर आते हैं। बैरन आइलैंड का ज्वालामुखी पहली बार एक में दर्ज किया गया था और तब से अब तक कई बार यह फटा है। अगुम्बे, कर्नाटक। अगुम्बे, जो अपनी भारी वर्षा के लिए प्रसिद्ध है, अपने प्राकृतिक सौंदर्य से दिल को छू लेने वाला स्थान है। यहाँ के झरने, जैसे कि बरकाना और जोगीगुंडी फॉल्स, पानी के गिरने की ध्वनि के साथ एक अलौकिक वातावरण का निर्माण करते हैं। लेकिन अगुम्बे की असली पहचान किंग कोबरा का निवास है और यहाँ आपको जंगल के इस राजा का दर्शन भी हो सकता है, अगर आप भाग्यशाली हुए तो। अगुम्बे सिर्फ बारिश और जंगलों का ही नहीं, बल्कि अद्भुत सूर्यास्त का भी गढ़ है। जब सूर्य की किरणें इस वादियों में समाने लगती हैं, तो आसमान का रंग बदल जाता है और यह नज़ारा आपकी आंखों में बस जाता है। रूपकुंड लेक, उत्तराखंड। हिमालय की गोद में छुपी हुई उत्तराखंड की वादियों में स्थित है एक रहस्यमयी झील। रूपकुंड झील एक ऐसा स्थान है जहां हजारों साल पुराने मानव कंकाल बिखरे पड़े हैं। कहा जाता है कि ये कंकाल नौवीं शताब्दी के हैं और इनकी मौत का कारण एक अजीबोगरीब आपदा थी। वैज्ञानिकों के अनुसार इन लोगों की मौत एक बड़े ओले के तूफान में हुई थी। यह तूफान इतना भयानक था कि इसके ओले सीधे लोगों के सिर पर गिरकर उनकी मौत का कारण बने। यह झील, जो साल के अधिकतर समय बर्फ से ढकी रहती है, गर्मियों में जब पिघलती है तो अपने भीतर छुपे हुए रहस्य को उजागर करती है। Spiti valley, हिमाचल प्रदेश। स्पीति घाटी की पहचान है यहाँ की प्राचीन मोनेस्ट्री की गोम्पा। एक हजार साल पुरानी यह मोनेस्ट्री तिब्बती बौद्ध धर्म का एक प्रमुख केंद्र है। यहाँ की झीलें, जैसे कि चंद्रताल, प्रकृति की सबसे अद्भुत रचनाओं में से एक हैं। स्पीति की रातें भी किसी जादू से कम नहीं हैं। जब आसमान में अनगिनत सितारे चमकते हैं और घाटी में एक अजीब सी शांति छा जाती है, तब ऐसा लगता है कि आप इस दुनिया से परे किसी और ही स्थान पर हैं। भेड़ाघाट मार्बल रॉक, मध्य प्रदेश। भेड़ाघाट की संगमरमर की चट्टानें, जो 100 फीट की ऊंचाई तक खड़ी हैं, अपने आप में एक आश्चर्य हैं। भेड़ाघाट की असली सुंदरता तब उभरती है जब सूरज की किरणें इन संगमरमर की चट्टानों पर पड़ती हैं। भेड़ाघाट का एक और आकर्षण है यहाँ का धुआंधार झरना। इस झरने का नाम धुआंधार इसलिए पड़ा क्योंकि यहाँ पानी की तेजी से गिरने वाली धारा के कारण धुंध और शोर उत्पन्न होता है। तो दोस्तों, इस वीडियो को यही खत्म करते हैं। मिलते हैं इस वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में। तब तक के लिए जुड़े रहें इस चैनल पे।